आपका गाम में जुकरजार युवा जारे हैं उनमें तो कितना बंदे ऐसे हो गए या फिर थे या फिर इभी हैं जिसना मतलोगी जमीन बेच का गई थी देखो अच्छे बात बता तो से युवा बैर जारे नहीं है में उर्या का जमीन खरीते हैं या केक रहे हैं इंदोस्ता दिल्ली और दिल्ली से परिवार के लोगों को साथ में लिया उसकी अर्ष अस्तियों का अरिद्वार में विशर्जन किया स्वेग मीडिया देखना आज अज एक लुकुराड के ओतरा मराम तामने सारे ने बेरा ट्रेंट चैले रहे हैं वीदेश में जानगा और नाम भी स सुर्वे पर तम आप कुराणे की पाउन धर्ती पर आए आपका पूरे गाववासी और सुभी साथियों की तरब से आपका धन्यवाद बिल्कुजिया आपका विदन्यवाजी कीम्ति टेम काड़े आपना अच्छा न्यूं बताओ जी सब्ता पहला एर कुराणा कठे बोल करते हैं 37 कोम होती गाउं के अंदर परन्तो हमारा यह दोनों गाउं रोड बावल गाउं है और रोड समाज के गाउं है दोनों पड़े लगे चरेतरवान गाउं रहे हैं और गाउं में बड़े-बड़े मापर्शों ने या जनम लिया है इसलिए हमारी एक दूसरे से सब करता है दूसरे से जुड़ाव है मारा प्यार है और एक दूसरे के साथ हमारे जो विक्तिकत समध इतने मजबूत है कि आपस हमें अनुदूसरी के साहते अधूरे है तो कुराणे बगावर दूर और को अलग नजड़ा जाए परंतु अक्छेतरपल के साथ से और जमीन और कोगत करा दूं कि जो जमीन का खशेतर पल है जिसमें बावनाजार बीगे जमीन उसको बोनि जमीन बोलते हैं और हमारे पुर्वजों ने इस से मंगवने से कुछ जमीन, एक हमारा मेतंड़ जो सात्र में बसा हुआ है उसमें कुछ जमीन हमारे पुरवाजों ने दान की थी तो इसलिए वो भी कुराने का हिसा माना जाता है अमारे 10 पानने के मानने जाते हैं और एक पानना मैतन माना जाता है जिसको हम अपना 11 पानना मानते हैं सबसे जादा वहाँ पर निवास करती है इसलिए दोनों गाओं रोड भावल गाओं है इसलिए रोड जाती के प्रमु गाओं होने की वज़े से दोनों इखटे गाओं माने जाते हैं देखिए वेसे तो सबसेडा से बारा छौदा TER तो का तो हमारा बनता है पर तुग गाउं का जो समाचिक डाच्चा है वो इतने समझदार थे क्यों उन्हों ने आपसमें इतना चाल मेल रख्या हमें दो पंचा तो किया वसकता ही नहीं देखिए यह तो बहुत एक पहले की तियासिक चीजे हैं अठारा सुस्ताउन की करांती हुई उससे पहले भी हमारे पुरुवजों ने कहीं बड़े इतियास रचे है हमारे पुरुजों द्वारा एक पहले रिवाज होता था जब मुगलकाल होता था उस वक्त क्या होता था जिस गाओं के अंदर सबसे ताकतवर जो लोग होते दे दूसरे गाओं को कोई दिक्कत होती तो उनकी मदद लेने के लिए वो लोग आते थे उसमें क्या होता था किसी भी जाती को किसी भी समाज को कोई व्यक्ति प्रेशान करता था वो उस समाज के पास आके अपने अधि प्रिवार है लंबरदार एक उपादी थी इनकी जो घुम्मे वाड़ी थी ऐसे ही क्या होता था दसitel ちरीक तर गहां के ओपर अक्शेतर के साफसे कोई aukक कुपादी थी जाती थी जैसे ठोड़ेदार होते थी हिसी तरिक्यत से बहुत बेद होते थे आपसी हमारे जो जगड़े उसमें पंचात में हमें तपेदारी के अक्षेतर के इसाब से एक वेक्टिकी मोजुदगी उसकी अधिक्स्ता के लिए रखनी जुरूरी होती थी इसलिए हमारे पुर्वजों को तफे दारी की उपादी मिली गई थी तो ये तो कुराने गाउं का इतियास अजारों सालों का सेकड़ों सालों पहले से बना हुआ ये इतियास ही गई हमारे पुर्वजों की देन है और UAPD ने इसको बरकारार रख्या है और मैं तो UAPD को भी धन्यवाद हूँगा अमारी UAPD ने ये तो ठीक है आज अमरिका की लड़ाई है हमने तो खेलों का मामला है खेलों के मामले में कुराने का बहुत बड़ा काम रहा है और जो कुस्ति का मामला है कुस्ति की तो जो PhD बोलते हैं ना कुराना गाउं कुस्ति की PhD रही है 200-300 साल पहले भी हमारे जो पुर्वज थे वो मल्यूद के अंदर इतने सक्षम थे कि उन्होंने 1000 कोस्तक 100 कोस्तक उनके मुकाबले का कोई वेक्ती नहीं था पुष्टेम अरियाना पंजाब इकटा था तो पंजाब अरियाने के जो एकता थी उसमें हमारे गाउं के जो पुर्वज पहलवान थे उनका नाम पाकिस्तान की मुमी तक लिया जाता था वो सब भारत के अंदर था थीक आज अलग देश बन गया तो हमारे पुर्वज ने तो खेलो में भी बहुत बड़ा योगदान दिया है और आज अमरिका में पहुंचने का जो है यह तो गाउं के अजारों युवाओं ने उस दोड़ में अपने आपको सक्सम किया है और व अर्याणे के व्यक्तिव को भी गोर्व करना चाहिए कि अर्याणे में एक समाज ऐसा है जिसके युवाँ सबसे जाद आज अमरिका की धर्थी पर है और अमरिका के अंदर ने वहां के जो समाजिग डांचे उसका पालन करते हुए और वहां की अर्थ व्यस्ता में अपने को निपुन किया है और है बड़े उपने कारिये प्रनाली है कर में काम कर रहें तरों के प्रमंधन की व्युस्ता हूं वहां फार्मिंग के साथ में वह कि कैलरी कल पोस्ट की व्युस्ता हूं क unos काम गांगे होगा तो समय की बात है आने वाला कल ने कुराने गावं का तो आपको इतियास में अमरेका के अंदर भी एक दिन वहा के जो वाइट आस सबसे बड़ा सतान है वाइट आस एंदर भी एक दिन आपको पुराने की गुण सुनाई देगी यह मैं आपको आश्वासन दे रहा हूं और ऐसा मुझे उमीद है अच्छे टोटल संख्या लावन है अपन जो कर ले आर में तक इतना बालक जा रहे होगे एक कुराना में तक इतना जा रहे हैं देखिए इस चीज में एक दूसरे की हमारा जो तालमेल इतना अच्छा है आम उसको कंपिटिशन नहीं मानते क्योंकि जाने वाले और बेजने वाले और शेय करने वाले अबारे दो नुगाओं के एक दूसरे से संबद जुड़े वे लोग है ठीक है उसमें कुछ युवा उनके जो यहां काम करें और कुछ ऐसे युवा जिनकी वहां जुरूर थे उनके हिस प्रोटोकोल के सबसे इनवाइट किया है रुवाम्तरित किया तह यहां से वह भी जागे तोर पर वहां गये तोर पर हमकिसी वी की संख्या का सही आकडे कहीं बार ग्यात नहीं होते हैं परन्तु अंताजा यह हमारे 500,000 युवा आज बाहर है और 1000 युवा तो इसलिए बाहर है क्योंकि हर परिवार में ऐसा कोई घर नहीं है जिसका युवा आज बाहर नहीं है और अजारों में से कुछ युवा कनाडा में भी जादातर अम दोड़ लाई थी नहीं किस्ति लाई दिया देखिए वैसे तो मैं इसको दोड़ नहीं मानूंगा यह समय की जरूरत होती है पल्यान क्या होता है आपको अभी पता है अर्याणा आज उचकोटी पर सिक्षित है और अर्याणा के अंदर हमारा जो सरकारी व्यवस्ता है वो एक समाज के युवा इस गाउं के पाउन भूमे पे चोदरी मेंदर सिंग जागलान पैदा हुए और वो इस परिवार में पैदा हुए कि वह शिक्षक यह चेतर में उनको पीजडी के लिए अमरिका में अमतरित किया गा था उसके बाद वह स्विचर लैंड भी रहे उसने भी कुछ युवाव को वामतरित किया उसके बाद कुछ शिक्षक चेतर में वहां गए परन्तु कामगर जो वीजा है जो काम करने वाले जो युवा थे यह 2000 सन के बाद ही यह दोड़ सरू हुई नहीं जो स्ताब दी आई 2000-2005 के बाद उस में थोड़ी यह जुरूत मैस हु जल्दी ही उन युवाव के लिए वहां उचित सतान बढ़ने लग रहा है क्यों बढ़ने लग रहा है उसका में उत्तरा आने वाले समय में आपको दूंगा अच्छे एक बार हो ताओ जुगला इसी कितने परिवार हैं जिसका आड़ा नाम निशान नहीं रहा ओड़े जै से हैं हर परिवार का संबद यहां से है कुछ परिवार वहां चले जाते हैं सताई तोर पे चले गए 6 मेने साल रहा है उनके जो चाचा ताओ परिवार जो संबद है वह आते हैं उनमें सामिल होते हैं यहां रिष्टेन आते हैं साधियों में आते हैं अब जैसे यह सागर है परिवार में तो कई ऐसे परिवार है जो वहां जा रहे अच्छा काम करें तो वह समय समय पराते हैं हम भी उनको ज्यादा यह दुखी नहीं करना चाहते हैं और पक्के कितने को रहे हैं जो प्रोसीजर है वह काफी लंबा प्रोसीजर होता है वहां दस बारा साल बाद ही आपको प्रबंदन है वहां के जो सिस्टम उसके अनुरूप होता है तो वहां भी हमारे Richtung में है कि वहां सथाई निवा सथाई मंकरण उनके है और अमरीका अंदर भी सेखड़ उइवा मारे ऐसे हैं जिन्होंने अपना वहां पर बंदन बढ़ बचालिया है पुछ इवां जो जाते है उनको रहने का व्यस्ता हो हु vídeo आप मेरे को आभ यह बोल दो या आप आए है आप आए है आप यह बैटके ने कर सकते हम दूसरे की देश की पहले चोड़े तो आपके समझने में मेरे समझने में उसका उत्र में वीवरन के तोर पर आपको देना चाहूँ डोंकी सबद क्या है दोंकी सबाद कुछ झ technici के लोगों दे दिया कोई फिर्म को ने कि उसको जाने कि वहाँ स्थेयों चायिए उसका प्रबंदन कों कर सकता है उसकी प्रहप्रवन कर सकता है उसके रुकने की वश्ता कोन कर सकता है जो लोग इस तरी के का काम करते वो पर फीस ले लेते उनको डूंकी के दिया जाता है और ज्यादा तर दूंकी का तो से हर वेक्ति को लेड़ा ही पड़ता है अगर आप बात चीत करा है फिर टोटल बंदे कितना जा रहे हैं पर डूंक जो लेकिसे भी नाम तसंस्ता गाम की सपाहिक राम देवाशा है मेरे गाउं के यूआउ ने चार बार बहुत बड़ा समाज को एसास करा कि हम बार जाके क्या कर रहे हैं आपको पता है कुछ समय पहले विश्वे के अंदर भार्ध के अंदर बहुत बड़ा क्रैसिस आया थ जहां हर मैने कई करोड रूपे बैंक में आते थे और गाउं का बूजरक आदमी जब एर की तरफ जाता है दूसरा यह पुर्टा कहां जा रहा है वो बोलता था बेड़ा तेरी गोजू दो बैंक में पैसे बड़े हम तो दूसरे के उस्ता में मदद करने वाले लोग थे मे में पैदा हुए हम गव मातों को मानते हैं हमारे यहां के बहुत बड़ी गव साड़ा है मेरे गाउं के हर युवा ने पचास हजार ये क्यावन जार से लेके एक लाग रुपे तक की विवस्ता तो सहयोग में वहां हर साल देते हैं मैं तो यह कह रहा है आप आज राउंड यह लगा रहा है जल्दी ऐसा मोका देवांगे आपको दो चाल साल लोग जो मेरे गाउं का कोई युवा महां से एर्क्रोप्ट लेके आएगा आपको एलिकॉप्टर से राउंड करवाएंगे आप गाड़ी से घूमो चिंता मत करो आ अधर जितने विया लिसान को ति आप लोग देखने लागे अचान जो पताओ जी गाम में नोकरी कितनी है मेरे गाउं में नोकरी यह का भी परमात्मा की वज़े से बहुत बड़ा आधार है बहुत बड़ी संक्या है क्योंकि मेरे गाउं में सबसे ज्यादा तो शिक्षक म सब अधिकारिक सब्सक्राइब करें मेरे गाउं के अंदर तो मेरे बहुत बड़ा योग दान रहा है क्योंकि सपोर्ट की वज़े से यहां जो युवाव के अंदर करेज था उससे पुलिस और फोज की जो नोकरी थी हमारे ग्रामिन प्रिवेस में दो इनोकरी होती थी यह में युवाव को लगता था कि अपने सारे रिक मजबूती से वहां भागेदारी कर सकते हैं कि जो फीजिकल होता था वो यह उसको जल्दी कवर कर लेते थे और पहले कि जो सेक्ष्ण की योगता थी वो दस वीक के पास लगबग होती थी दस भी पास युवाव को ज्यादा पुलिस के अंदर हमारे चोदर या सोग शिंग रग है जो आज डीजिपी पोस्ट पे हैं बहुत सीर आईप्येस रहे है लगबग उन्नीस सो असी बैच के आईपीस रहे है तो आज बड़े सितर पर काम करें संज्जां की बात करां या फिर गाटियां की बात करां कुण सी कुण सी कर्टी मिल जांगे इसमय है मेरे गाहों के अंदर एसी कोई गाटी नी एक ऐसे को बंबबै को चोड़गे बाकी जो गाडियां अर्यान के अंदर मेरे गां मेरे घृव और यृवां के पास है जो भी मेरा यूवां चोटार है तो परामपरनीक तो पर मजबूत वह मेरे गाउं के युवाओं के पास वहान है वहानों की कोई काम ने मेरे गाउं में तुम्हें आपको छोटी सी एक अस्य की बात बताऊंगा आप आप आश्रिय मानों के उस वक्त हमारे गाउं के रिष्टेदार मानों से में वभ्या रखे थे कालखा गाउं से चुनाव लड़या था इस राणा विधानसवास से उस सतर पर माना जाओ तो उन्होंने मायवती के चुनावचीन पर लड़या था विधा उसमें मायवती ने रखें इस्राणा में में तो मेरे ऐली वेलीो ने तेका है कि अंदर एक ट्रेकटर नहीं क्लके रिल्ली में जाए तो इतने ट्रेकटरों में वहां रेली में संबलित हो सकते हैं करनाड और गुर्चे तरहें हैं। देखिए वहां कई बार क कही चीजे आगे पिछी होती होती रहती है आपको पता है कई बार कुछ समय ऐसा होता है कि जैसे आप करोना में कुछ चीजे गटी वदी उसके बाद थोड़ा सामरीका में कुछ मंदिगा दोर है उसमें कुछ रेट नीचे उपर नीचे हो जाती है और उससे को चिंता ओड़ें की चीजे नहीं रहती यूआ काम करना है दूसरा हमें भारतिय मुद्रहां में उसका प्रिवर्तन होता और क्योंकि मेरे में यूआ है तिन膜 किसी परकार करना से उभारान से वह दूर है क्योंकि सारे युवा है और युवा के अंदर थोड़ा सा खेल कूट से निकल के वहां गए है तो बहुत से प्रणने वाले ऐसे युवा थे जिन में किसी परकार का कोई भी वो निशेद वगेरा करते नहीं तो इसलिए वह थोड़ा सा वहां पर अपने जो पुंजी है उसको समाजी कारियों में और पृवार में और सेयो को में उसी में लगाते हैं पर तुम मेरे गाओं के लिए मेरे गाम के युवा जो दस को साल पहले गए वो भी ऐसे स्तापित हो चुके है जो नए युवा वहां जा रहे उनको वहां हर तरीके से शेयोगुन के दुवारा मिल रहे है जो आज चल रहे हैं देखिए मैं इस चीज को इसे दो नजरी से देखता हूं वहां पैसे लगा के जा रहे हैं तो कैसे जा रहे हैं यह तो कहीं बार ऐसी चीजी होती है जिस परिवार का गाओं के हर साथी ऐसे हैं जिनका कोई मित्तर साथी या रिष्टेदार या चाचाता हुआ कोई लड़का सथापित है वहां बार रह रहे हैं उसके लिए पैसे वहां लगाने की उसको इतने खर्चा करने की जूद में पड़ती क्योंकि उनके द्वारा व युवाओं ने जाते हैं कुछ काम कर लेते हैं काम करके उनको फटोड़ा के पैसे चल खरज भी होते हैं तो लगता है कि यहां आपा अब बंदे ऐसे हो गए या फिर यह भी हैं जमीन बेच का गई थे कुछ यूवाओं ने मैं मानता हूँ कि एकाद यूवा ऐसे थे चिनके तोड़ासा आर्थिक तोर पे सक्सम नहीं थे कि तो व्हुत थोड़ाई सा कहीं कहीं डूठ जमीन मेरे गाओं के युवाओं ने मेरे गाओं के प्रिवार हम ने इसा हो वह अन्य दिए और और कुछ वाचित थीके दौ साल तीन साल आपको रखलो जमीन और मेरे पैसे होंगा वह सकता हूल को New तो जमीन अपने वाव पीस ले ली तो कुछ ने तो ड़या है तो जो जा रहे हैं उन लोगों की चीज़े वह नहीं पता होता है कि वह पास मेरे पास जो जनकारी है कि उस्वक्त मुझे लगता है कि जादा खर्च करने बगारा कि मुझे लगता कि जूर्ट नहीं होती पर तुछ त्रीके कि उस्वक्त जादा लोगों को उसमें रूची नहीं तब रूची बढ़ते तो डिमांड बढ़ते और दिमांड बढ़ने के बाद तुरा सार यह सबसे बड़ी तो विशे यह बताऊंगा वहां उस परिवार को आर्थिक तोर पे सॅंब्त स्याओं भकाण से बढ़ना किया उसके अंतिम सशकार की किया उसमें भी गाउइमरीका से नियुक चली, मेरे गाउं के जो सीनियर सिटीजन वेक्ती है जो बड़े लिखे वेक्ती जो बड़े आदमी वह इसका विरोध करते हैं मैं इसके पक्स में नहीं हूँ परन्तु कुछ युवा है और सो लास में कहीं बार खुशिया मनाने के मादव से उसको कर लेते हैं ज्यादा तरह हैं कि पंपटा के सही करते हो अपने देवी दप्ताव पर प्रशाद बचड़ाते हैं जो हमारे मनते उनको संपूर्ण करते है बोग लगाते हैं जगराता करवाते हैं और साथ में कुछ युवा प्रशाद के रौतोर पे मिठा मूव वगलाते हैं कि कोई लड़्ू बनवा दिया किसी ने कोई दूसरे मादम से जिमना कर दिया तो मतलब वो ठीक है किसी ने किसी रूप से मतलब एकदान कुन के रौप समय में इसमें वह और सुधार करेंगे ऐसा सब को उमीद है कि उसकी बजाए वह एक धार्मिकारियों में रूची दिखाए उसमें वह बढ़ा दे उसकी बजाए वह अच्छा रहेगा बिल्कुल तो इस गाम में के हमाना बहुत सारे गरां पर इंदुस्तान गजन डाला गया मैं बहुत खुशी कि अच्छे एक बात रूबताओ जुगराली देखनी अपां खालिस्तान नी आपने लाएंगल रोड़ा मैच दार होगा अश्ट्रेलिय में अमेरी का में भी इस बारे में आपके के विचार है देखो मैं चीज को पूरन तरह किसे मैं खालिस्तान का खं अब श्रीक जो आपने कालोई इट्ने अच्छे विश्य पर को समझान होगा कि हिंदू समाज के कुछ व्रगोसी कुछ युवाव को उस वक्त सामिल के आगादा उनके वज़ेसे सीख समझान ने करता और अर्याणा में खालिस्तान मगैरा की मॉम्मेट का कोई अशर नहीं तो मेरे समाज का यूए उनका विरोध करता है और वह बहार जिंदाबाद का जंडा बूलंद करता है और इंदोस्तान जिंदाबाद को उच आगे रखता है और एसा रखता रहेगा इसे मुझे उमीद है बिल्कु बिल्कुल तो एक पुर्वजों के मादम से कहीं कुछ किस मादम से कोई हमारे पुर्वज का नाम करन कुछ इस तरीके से हुआ कि यह राय पुर्वज दे उसमें कोई करनपाल का नाम कोई परमुक वेखती थात्ए मितल्ए करन का नाम ब्रोड का पर झाते हैoured और कुराणा गाऊं पिस हरियाने के रोड समाज का भी बहुत बड़ा वह है एक माना जाते हैं सूर समाज करने का दार मेरे गाऊं का समंझ यह सामज क बहुंत हरे जब ह freshmen कारियों में रूचि लेते हैं यह उस नजरिये के लोगों की सोच होती है जिसको अपना भविश्य दुमिल लगता है पर तू एसा नहीं है मेरे गाउं के अंदर आप जाओगे हर गड़ी में आज भी युवा खेलता मिलेगा खेल के मैदनों में भी आज युवा है और आप स एक बात रहे हैं मेरे जुआ हो जल्दी जवान हो जाता है पुर सवस्ता में आ जाता है कि उसमाज के जुम्मिवारियों को प्रिवार की जुमिवारियों को अपने शिर का समय होता है है मुझे आपको कहने कहीं बाहर से जोड़नायेवटी निट्राएज हैं के अन्दर यहीं को लगती सब्सक्राइव नीजिदी में hebt मुझे लगता है अरब कंट्रियों में थोड़ा सा कम रहता है प्रंतों अमरीक और बाकी जो कंट्रियां उनुमें भी मेरे गाउं के युवाव का बहुत बड़ा रुजान है उसमें समलित होते रहें जिसके सगे समधि वहाँ है जिसके माता पिता या चाचा ताओ वहाँ है उनको भी वहाँ जाने का उसर मिलेगा बिल्कुल अच्छा निवर बताओ जुगर गाम में कि हैं बाहर तलाव मेर जीटन गोरी अंग्रेजना गला है देखे इस अक्षेतर में में मेरे गाउंकले युवाव का सरानिय करूंगा वो विदेशी संस्कृति और सभी दायों को अपनाने वाले युवा नहीं है वो अपने सस्कृति और सभी दाका पालन करते हैं वो कुछ युवा ऐसे जो दद साल बाद भी यहां आये है परन्तु उन्होंने यहां आने के बाद ही अपने रितिर्वाज और प्रिवार की मर्दी से ही साधिया की है इस पेज के मादम से मैं आपको भी और सभी गावम वासियों को भी और सभी युवाव को यही निवेदन करूंगा कि वाने वाले समय में जिस अक्छेतर में जिस त्रीके से बाहर जा के अपने पविशे बना रहे हैं तो वो गाउँ का समान और गोरों आगे बढाएं और उसके ऐक्छेतर से एक दूसरी के साथ प्रषप्रसंबद बढाके रखें और भारत को और हिंदुस्तान का नाम आगे बढ़ाएं और खालिस्तान वगयरा के जो ये विशे है वो हमेरे गाउं का युगाउस में समलित नहीं होता है वो उसका गोर निंदा करता है और हिंदुस्तान के रितिर्वाज और संबद और हमारी प्रंपरार से विदान का पाल तं।